तेघड़ा विधानसभा में हूँ और ये तेघड़ा विधानसभा अब धीरे धीरे त्रिकोणात्मक बनता चला गया। मैं आपको एक चीज़ स्पष्ट यहाँ पे करना चाहूँगा कि जो कार्यकर्ता होते हैं उनका जो मानसिक तौर पे यहाँ पे शोषण खुल्लम खुल्ला हुआ है, इसकी सबूत पेश करने की ज़रूरत नहीं है। आप लोग खुद समझ भी रहे होंगे कि किस तरीके से लोक जनशक्ति पार्टी ने भी अपने कार्यकर्ता का अवहेलना किया। भारतीय जनता पार्टी ने तो हाथ ही खड़ा कर दिए। वीरेंद्र महतो जिनसे सारे लोग तेघड़ा में एनवाइड चल रहे थे, आज भी एनवाइड के ही स्थिति में हैं। तो उस परिस्थिति में महागठबंधन की स्थिति काफ़ी मजबूत नज़र आ रही थी तेघड़ा में। लेकिन मैं आज आपको एक ऐसे परिवार के एक ऐसे उम्मीदवार से मिलवा रहा हूं जिनका परिवार पूरे बेगूसराय नहीं बल्कि आप यूं समझ लीजिए कि पूरे बिहार में वामपंथ को एक जगह देने वाले, एक प्लेटफॉर्म देने वाले सूरज दा का नाम आप लोगों ने सुना होगा और गौरव भी करते होंगे कि ऐसे लीडर अब हमारे बीच नहीं रहे। लेकिन उन्हीं के परिवार से अतुल जी आ गए हैं मैदान में और उन्होंने शपथ लिया है कि तेघड़ा को भ्रष्टाचार से मुक्त कराना है। हालांकि वामपंथ के एक नेता रामरतन सिंह यहाँ से उम्मीदवार भी हैं महागठबंधन के, उसके बावजूद भी अतुल जी का आना तेघड़ा विधानसभा में निश्चित तौर पे कुछ न कुछ खास कह रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं और हम बात भी करेंगे। अतुल जी, आपका बीटी न्यूज़ में स्वागत है। और सबसे पहले आप ये बता दीजिए कि आप एक ऐसे परिवार से हैं जिस परिवार का एक राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक नहीं लेकिन राजनीतिक और सामाजिक दृष्टिकोण से बहुत बड़े चेहरे के रूप में आपका परिवार देखा जाता है। आप सूरज दा के पोते हैं, तो ऐसे में रामरतन सिंह भी यहाँ पे खड़े हैं और तेघड़ा विधानसभा से आपने भी निर्दलीय उम्मीदवारी पेश कर दिया, आखिर क्यों, वजह क्या रही?
सबसे बड़ी वजह यह है कि हम जिस फैमिली से बिलोंग करते हैं, कॉमरेड सूरज ने लाल झंडे के नीचे इस बेगूसराय ज़िले के अंदर कभी यह मायने रखता था कि बछवाड़ा से बकरी लाले लाल कर देंगे, और उन्होंने ऐसा किया अपने दम पे आके। उनकी ईमानदारी और कर्तव्य निष्ठा थी कि तेघड़ा बेगूसराय ज़िला के अंदर वामपंथ एक ऐसा विकल्प था आमजनों के प्रति कि वह गरीबों के मसीहा हुआ करते थे, गरीबों के प्रति उनके अंदर सहानुभूति होती थी और उनके लिए वह संघर्ष करते थे। लेकिन आज मेरे फैमिली के अंदर आज हमने 25 सालों के बाद इस जगह में फिर एंट्री लेने का यह कोशिश इसलिए मैंने किया कि आज कहीं ना कहीं वामपंथ अपनी विचारधारा से अलग भटक चुकी है आज अगर वामपंथ अपनी विचारधारा से अलग नहीं भटकती तो कभी यह मास्को कहा जाने वाला क्षेत्र आज दशा यह हो चुकी है कि सात विधानसभा के अंदर में भी इनके पास एक विधानसभा नहीं बचती है। एक लोकसभा था वो भी इनके पास नहीं बचती। आखिर मजबूरी क्या है इनके पास? कहीं ना कहीं इनके पास इनकी कमी महसूस हुई या इनके कार्यकर्ता कहीं ना कहीं अपने आप को ठकासा महसूस करने लगे, जिस कारण इनसे मांस जो था, मांस बैंक, वो हट चला गया। हम इसी सारे चीज़ को देखते हुए आज हम एक मजदूरी, मजदूर के अवस्था में काम कर रहे थे, लेकिन जिस जगह हम काम कर रहे थे वहाँ हमने ये देखा कि यह जिनके लिए आज लड़ते थे, जिन जो शोषित पीड़ित मजदूर वर्ग लोग थे उनके लिए यह काम करते थे, लेकिन आज वह ठका महसूस कर रहे हैं। आज उन्हीं के लिए यह मुझे अपने आप यह शर्मिंदगी महसूस होने लगी कि कभी कॉमरेड सूरज ने इस जगह जितने भी मजदूर वर्ग के लोग थे वह कभी जाति और धर्म की लड़ाई नहीं लड़ी, बल्कि उन लोगों के लिए लड़ाई लड़ी थी। लेकिन आज यहाँ पे यह स्थिति उत्पन्न हो गई है कि ना गरीब, किस मान मजदूर, इन तमाम लोगों के लिए कोई लड़ने वाला नहीं मिल रहा है। आज हॉस्पिटल हो, थाना हो, ब्लॉक हो, स्कूल हो, हर एक जगह सिर्फ दलाली करने का काम किया जा रहा है। तो हमें यह लगा कि आज हमें आगे आना ही होगा और आगे आके इन तमाम लोगों के लिए जो कॉमरेड सूरज कभी करते थे उनके लिए आके इनके, इनकी समस्या को पूरे समाज के सामने रखने का काम हमने करने का यह संकल्प लिया है कि यह जो समस्या है इनकी, आज जितने भी पॉलिटिकल पार्टी हैं, कभी जात के नाम पे, कभी धर्म के नाम पे सिर्फ वह वोट मांगने का काम कर रही हैं, जिसमें कहीं ना कहीं यह भी अपना शिरकत करने का काम करना शुरू कर दिए हैं।
राम रतन सिंह के विषय में तो बताया जाता है कि वो एक अच्छे छवि के नेता हैं।
जी नहीं, इसमें बिल्कुल हम यह स्पष्ट कर देना चाहते हैं कि वह बिल्कुल अच्छे और ईमानदार व्यक्ति हैं, लेकिन हम यह जानना चाहते हैं हम वामपंथी साथियों से कि लोकसभा का जब चुनाव आता है तो वह बोलते हैं कि इस देश का नौजवान नेता होना चाहिए। तो मैं उन्हीं से यह पूछना चाहता हूँ कि जब लोकसभा का चुनाव आता है तो वह बोलते हैं कि नौजवान साथी मेरा लोकसभा के अंदर जाके अपनी आवाज़ को बुलंद करे, लेकिन ऐसी उनके साथ क्या मजबूरी हो गई कि सत्तर प्लस जब विधानसभा का चुनाव आता है तो वह सत्तर प्लस के कैंडिडेट को इस मैदान में उतारते हैं। यह एक तो सवाल का विषय है और सोचनीय विषय विषय है।
आपका मुद्दा क्या है विधानसभा में चुनाव लड़ने का?
मेरा मूल उद्देश्य है, मेरा मूल उद्देश्य है कि आज शिक्षा, स्वास्थ्य और सुरक्षा, कहीं ना कहीं आप भी समझ रहे होंगे कि ये सारे लोग ठगे महसूस कर रहे हैं। आज शिक्षा के नाम पे हो जाए, स्कूल में जाएं तो टीचर नहीं। आज सरकार के अंदर जितनी भी ए जलूल कामें होती हैं वह शिक्षा पे टीचर को ध्यान नहीं आकर्षित करवाते हैं, लेकिन वोट हो, क्या बोलते हैं आपको, जनगणना हो या कोरोना हो, उनमें उनकी भागीदारी की जाती है। हमारे यहाँ बच्चे की शिक्षा व्यवस्था सही हो, सरकार यह कभी नहीं सोचती है, कारण उनको इनके भविष्य से कोई मतलब ही नहीं रह जाता है, उनको सिर्फ अपना वोट बैंक चाहिए।
तो मेरा उद्देश्य है शिक्षा व्यवस्था बहुत चुस्त और दुरुस्त होनी चाहिए। हम यह कहना चाहते हैं, आज मेरे समाज के अंदर में एपीजे अब्दुल कलाम कहाँ से आएंगे? वह भी तो एक झुग्गी के लाल हुआ करते थे। लेकिन आज मेरे यहाँ जितने भी विद्यालय हैं, आप देख सकते हैं जाके, क्या वहाँ पे कोई भी प्रैक्टिकल रूम उपलब्ध है? क्या गरीब के बच्चे कहाँ पे प्रैक्टिकल रूम में जाके अपने आप को यह साबित कर पाएंगे कि हम भी एपीजे अब्दुल कलाम बन सकते हैं? लेकिन ऐसा नहीं होता है। कारण वह जानते हैं अगर यह शिक्षित हो गए तो मेरी दुकान बंद हो जाएगी। आज जितने भी पॉलिटिकल पार्टी हैं वह कहीं ना कहीं अपनी दुकान चलाने का काम करते हैं, ना कि आम जनमानस की समस्या के बारे में सोचते हैं। आज उनका यह सिर्फ यही नारा है कि जाति धर्म।
तेघड़ा में पिछले दिनों कई घटनाएं हुई और बड़ी बड़ी घटनाएं हुई हैं, खास करके डकैती लूटपाट से संबंधित। यानी लॉ एंड ऑर्डर कुछ नहीं है, जबकि 500 मीटर की दूरी पर डीएसपी कार्यालय है, अनुमंडल कार्यालय है, तेघड़ा का वो क्या बोलते हैं थाना भी है। तो इस परिस्थिति में भी अगर यहाँ पे इस तरीके की घटना को अंजाम दे दिया जाता है तो कमी कहाँ है?
कमी कहीं ना कहीं आज हमारे सुशासन बाबू के अंदर हो चली। एक तरफ तो वो कहते हैं कि हम निर्भीक और निर्भय बिहार बनाने जा रहे हैं, लेकिन यह तो आम जनमानस को ही विचार करना होगा कि आज तेघड़ा मार्केट के अंदर जो कभी ऐसा हुआ करता था कि तेघड़ा मार्केट के अंदर एक चप्पल भी कोई नहीं ले जा करता था, लेकिन जब इनकी सत्ता आई और कहीं ना कहीं राजनीतिक पार्टी के जितने भी वर्कर्स थे आज अपने आप को ठगा महसूस करने लगे, तो वह बैकफुट पर चले गए। और यह वजह आई कि जितने भी अपराधी तत्व के लोग व्यक्ति थे वह आज आगे आए और उन्होंने प्रशासन को अपने जेबी का खिलौना समझ लिया, जिस वजह से उनकी मोनोपोली बढ़ती गई और दिन दहाड़े मार्केट के अंदर आपराधिक घटना बढ़ती जा रही है।
नीतीश कुमार के कामों से खुश नहीं है।
जी, यह तो सुशासन बाबू हैं, यह विचार करने का विषय है कि यह चाहते हैं कि साइकिल से मेरी शिक्षा चल जाएगी, खिचड़ी से मेरी शिक्षा चल जाएगी। यह तो एक सोचनीय विचार है। अगर खिचड़ी और साइकिल से मेरी शिक्षा व्यवस्था चुस्त और दुरुस्त हो जाती तो कल्पना चावला उतना मेहनत करके कभी।
तेघड़ा विधानसभा में जो मेन तीन उम्मीदवार हैं, चाहे वो ललन कुंवर हो, चाहे वो रामरतन सिंह हो या वीरेंद्र महतो हो, ये तीनों व्यक्ति कभी न कभी तेघड़ा के लिए आ, कुछ न कुछ काम किया। आप एक अलग मुहिम छेड़ रहे हैं, तो क्या लग रहा है आपको, कैसा रिस्पांस मिल रहा है पब्लिक से?
सबसे पहले तो हम आपको यह बता देना चाहते हैं कि जिस फैमिली से हम बिलोंग करते हैं उसके बाद भी आज हमने नौ सालों से आम जनमानस के बीच में सामाजिक कार्य करने का ही काम किया था।
एंबुलेंस के रूप में भी हो, आज कोरोना के अंदर भी हो। हमने आज नेतागण कोरोना के अंदर अपने आप को यह कह के सिम, सिम, सिमटा चुके थे कि कोरोना है कहीं ना कहीं, लेकिन हम उस कोरोना के बीच में आम जनमानस के अंदर जाके अपनी सेवा देने का काम किया। और हमको यह लगता है कि यह कोरोना क्या है, आज हम यह जानना चाहते हैं आपसे और पूरे आम जनमानस और जितने भी नेता हैं, नेताजनों से और जितने भी पॉलिटिकल पार्टी हैं, क्या कोरोना सिर्फ आम जनमानस के लिए ही हुआ था या इन नेताओं के लिए भी हुआ था? अगर नेताओं के लिए हुआ था तो जिस समय आम जनमानस जितने भी गरीब मजदूर मज-, थे उनके, उनके पेट में जब आग लगी थी तो उस समय कोरोना था। आज जब वह बाहर से कोरोना के वजह से अपने गांव उपस्थित हुए तो यहाँ भी उन्होंने कहीं ना कहीं अपने आप को ठगा महसूस किया और भूखे मरने की जब अवस्था आई तो वह फिर रिटर्न जाने का जब काम किया तो उनके पास जाने के लिए भी वैकल्पिक व्यवस्था नहीं है। लेकिन अभी जितने भी हमारे मान्यवर हैं नेतागण, उनके लिए हवाई जहाज़, हेलीकॉप्टर और लाखों लाख भीड़ लगाने की व्यवस्था है। आखिर यह कहाँ का न्याय है? हम यह आपसे जानना चाहते हैं। उन मजदूरों के लिए यह व्यवस्था नहीं हो सकी जो अपने पेट की भूख मिटा सके, लेकिन इनकी जब सीट की और गद्दी की बारी आई, आज कोरोना खत्म हो गया। आखिर ऐसा कौन सा वैक्सीन निकाले कि उनके लिए आया सिर्फ और उनके धरने और प्रदर्शन में ही सिमट के रह गया? पूरे आम जनमानस के लिए वह वैक्सीन आया ही नहीं।
तेघड़ा विधानसभा की जनता से क्या संदेश देना चाहेंगे आप?
मैं यही उनसे नर्म निवेदन करना चाहूँगा कि आज जितने भी पॉलिटिकल पार्टियां हैं जो आपके साथ ठकने का काम कर रही है, यह विचार करने का समय है। और यह समय आज़ादी के बाद सिर्फ आपके पास एक मूल मंत्र मिला था कि अपना एक मत देने का, और यह मत आपका पाँच साल निर्णायक होता है। और यह आपको विचार करना होगा कि हमें विकास चाहिए, हमें शिक्षा चाहिए, स्वास्थ्य चाहिए, सुरक्षा चाहिए। आज महिलाओं के साथ जो घिनौना कृत्य किया जा रहा है उसके खिलाफ आवाज़ बुलंद करनी चाहिए। बस हम यह चाहते हैं वह यह सोचें कि उनको जाति और धर्म चाहिए या विकास का नारा चाहिए।
अगर विकास का नारा चाहिए तो किस पर बटन दबाएंगे? सिंबल क्या है आपका?
अगर विकास का वो चाहेंगे, हम ना किसी जाति और धर्म से आते हैं, ना ही हम पूंजीपति और ना ही बाहुबली हैं। हम एक मजदूर तबके के व्यक्ति हैं और आज उनको निर्णय करना होगा। अगर वो हम पे विश्वास करते हैं तो अपना एक एक बहुमूल्य वोट बारह नंबर पे और अनवारी छाप पर देकर विकास कार्य में अपना योगदान करें।
बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.